ड्राइवर के पास ही हो जावे, जिसने फ़ोन उठाया थो उनके पास ही हो जावे। एक सौ बीस कुछ इतनी थी।
ज़्यादा भगा रखी थी बस।
बस पलटन के बाद में टकराई है, पहले ना टकराई। बस का आगे पीछे कुछ भी ना तो ड्राइवर ने हाई स्पीड में मोड़ दी और ब्रेक ना लगाया और पलटी के साथ निकल के चले। वो तो हमेशा ही शराब पी के आया करता तो, तो हमेशा ही उस हादसा होने तो बचा ही करता था।
महेंद्रगढ़ के कनीना में दादरी रोड पर एक भीषण सड़क हादसा होता है, जिसमें छह बच्चों की दर्दनाक मौत हो जाती है। उसी बस के अंदर हिमांशी भी सवार थी तथा इसके दो भाई इसके साथ बस के अंदर सवार थे, जिनमें से वंश की मौत हो जाती है, वही दूसरा भाई है उसका गुरुग्राम के अंदर इलाज चल रहा है। हिमांशी हमारे साथ मौजूद है और इससे जानेंगे कि उस समय क्या पूरी स्थिति थी और क्या जो जब बस दुर्घटनाग्रस्त हुई तो उस समय किस तरह के हालात थे। हिमांशी, कितने बजे का समय था जब वो bus accident हुई?
साढ़े आठ बजे।
कि कितनी क्या स्पीड थी बस की?
एक सौ बीस कुछ इतनी थी।
ज़्यादा भगा रखी थी बस। क्या पता था आपको ड्राइवर ने जो नशा किया हुआ है? कितने लोग गए थे आप बस में यहाँ से?
बस में तो तीस पैंतीस था और मैं स्टैंड पर था, हम तीन बार भाई बैठा था।
अच्छा, कौन कौन थे भाई?
एक तो प्रियांशु जो एडमिट है, एक वंश जिसकी डेथ हो गई, एक मैं थी।
आपको चोट नहीं लगी कोई? तो किस तरह से वहाँ पर सूचना किसको दी गई? पुलिस आई सबसे पहले या कौन आए थे?
यूरो स्कूल का टीचर आया था और होता यूरो स्कूल आया था।
अच्छा, वही वहाँ पर पहुँचे। तो जैसे कि बात की जाए तो कितने बच्चों को वहाँ पर मौके पर आपको देखा होगा, किस तरह का हालात उस समय था?
कुछ बच्चे तो सीट के नीचे दब रहा था, कुछ बस के नीचे था, और जो लास्ट वाली सीट पर जितना भी बैठा था वे बाहर पड़ा था, उन सबकी डेथ हो गई। जो लास्ट वाली सीट तो थोड़ा सा आगे था वे सब सीरियस हैं, और जो ऊँट आगे था वे सब बच गया, उनके थोड़ी मोड़ी चोट लगी है।
फिर आपने ड्राइवर को देखा था, कहाँ किस कहाँ गया था वो?
ड्राइवर बस पलटती खड़े हो गया तो ड्राइवर के चोट ना लगी, ड्राइवर बाहर निकल के भाग गया तो पर वो पकड़ लियो फिर बाद में।
अच्छा, बस सबसे पहले कहाँ टकराती है और किस तरह से पलटती है वो?
बस पलटन के बाद में टकराई है, पहले ना टकराई। बस का आगे पीछे कुछ भी ना तो ड्राइवर ने हाई स्पीड में मोड़ दी और ब्रेक ना लगाया और पलटी के साथ निकल के चले गया।
अच्छा, तो नहर पे चढ़ी है बस या सीधे सड़क पे पलटी है, उसके बाद पेड़ से टकराई है?
पलटता टाइम टकराई है।
क्या पहले भी कोई हादसा होने से बचा है?
हाँ, ये खेड़ी में भी खेता में बांट दी थी और फिर उरे भी चोरी पर मेरी दादी के ऊपर चढ़ा दी, तो मेरी दादी थोड़ी उरान पड़ गई तो बच गई।
पहले वाले दिन भी कोई स्कूल की बस से उससे जो हादसा होने से बचा था?
वो तो हमेशा ही शराब पी के आया करता तो, तो हमेशा ही उस हादसा होने तो बचा ही करता था।
अच्छा, तो उसके बाद जितने बच्चे थे उनको चोट पहुंची, आप भी अस्पताल गई थे, लेके गए थे आपको भी?
मैं अस्पताल गई थी, मेरे भाई दूसरा वाला हॉस्पिटल में था और मैं सरकारी में लेकर चला गया था। फिर मनु था तो मेरे भाई के लेकर आ रहा था, फिर मैंने आधे घंटा में लेकर आया। जब मन मेरे भाई देखा तो मेरे तो मेरे एक ही भाई दिखाया, दूसरा ना दिखाया।
अच्छा, सरकारी हॉस्पिटल में किस तरह के हालात थे उस समय? क्या डॉक्टर पूरे थे?
डॉक्टर ही ना था उत।
कोई व्यवस्था नहीं थी, एम्बुलेंस भी समय पे नहीं पहुंची। तो क्या आपने स्कूल प्रशासन से पहले कोई शिकायत की थी कि वो दारू ऐसे पीता है या ऐसे बस चलाता है?
स्कूल वालों ने पता था वो शराब पीवे है। सदा सुख की बस में टक्कर मारी थी, सदा सुख का ड्राइवर ने स्कूल छोड़ दियो। उन्होंने बोले पलटा ही होगो है और नाम मेरे ऊपर आ जाएगा, मैं तो स्कूल छोड़ूंगा। स्कूल वाला तो काफ़ी बार बताई थी कि यो शराब पीवे है, स्कूल वाला ना माने।
अच्छा, आपने भी शिकायत की थी, उनको नहीं मानी।
उन तो हमने ना करी, लेकिन काफ़ी लोगों ने कर रखी थी शिकायत, पर भी ना माने।
क्या वो स्टंट भी करता था बस में?
मैं कभी आगे ना बैठी, लेकिन वो बच्चा ने परेशान कराया करता था जो आगे बैठा करता था।
उन आगे नहीं बैठने देता था।
ना बैठन दिया करता तो, लेकिन वे जो बालक आगे बैठा करता था वे परसों पीछे बैठ गया था, क्योंकि उन्हें पहले उनका डांट मारी थी, वे डरा दिया था, तो वे फिर वे पीछे बैठ गया था।
तो बस में भीड़ भी रहती थी या बच्चे बैठ जाते सीट पे खड़े भी रहते थे?
पहले खड़ा रहा करता था, तो जब तक नया सेशन शुरू होया जब तक इतनी भीड़ ना रहा करती थी बस।
अच्छा, अभी बच्चे आने शुरू नहीं हुए थे। तो अब क्या मांग करते हैं आप, जिस तरह से आपके भाई की इस दुर्घटना के अंदर जान गई है, तो किस तरह की मांग करते हैं? क्या किस तरह की कार्रवाई आप चाहते हैं?
ड्राइवर के फांसी हो जावे, जिसने फ़ोन उठायो थो उनके फांसी हो जावे।
जिसने फ़ोन को किसने, अच्छा स्कूल में जिसने फ़ोन उठाया था उसको, उस पर कार्रवाई चाहते हैं। तो ये हिमांशी थी जिसने जो आंखों देखी जो घटना वो बताई है। कुछ परिजन भी मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात कर लेते हैं कि किस तरह से ये इस हादसे को देखते हैं और क्या मांग करते हैं। आप क्या मांग करते हैं?
हम तो न्याय ही मांगांगा, मार तो गयो और माया की कोख नहीं उजड़नी चाहिए हैं। और कम से कम आज के दिन बीस माया की कोख उजड़ी से और छह की बता रखी है और कुछ नहीं मांगे। कि ये जो प्राइवेट स्कूल से ये ना बंद होना चाहिए कति। और हमारे तो बच्चों तो वो तो गया, दूसरा पता ही है आपने। बस यही चावा हम कड़ी कड़ी सजा मिले और वो जो बस को ड्राइवर से उन्हें तो कति फांसी की सजा मिले जब भी माने शांति हो। ये आपने बेरो से माया पे के बीता, इसके एक ही लड़का था जो चला जाए से उसकी माँ को क्या बरते।
आप मम्मी हो वंश की?
नहीं, मैं उसकी मौसी हूँ, उसकी मम्मी ने तो होश ही नहीं है।
अच्छा, अभी होश नहीं आया।
हाँ, वो यहाँ पर नहीं है।
कहाँ पे है मम्मी?
मम्मी ले जा रखी है।
अच्छा।
हाँ।
ये वंश के परिजन थे। वंश अपने परिवार की इकलौती संतान थी जो इस हादसे का शिकार हो गया और उसकी इस दर्दनाक हादसे के अंदर मौत हो जाती है। वहीं उसके जो परिवार के दो बच्चे भी इसी school bus के अंदर सवार थे, जिसमें से एक को गुरुग्राम के अंदर भर्ती करवाया गया, फिलहाल उसका उपचार चल रहा है। और दूसरी हमारे साथ हिमांशी थी जो उसी बस के अंदर सवार थी, इसने आंखों देखी घटना वो बताई है। साथ ही परिजनों ने मांग भी है की है कि इस घटना के अंदर जो भी दोषी हो किसी को बख्शा नहीं जाए और ड्राइवर को सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। साथ ही इन्होंने स्कूल प्रशासन पर भी लापरवाही के आरोप लगाए हैं। इनका कहना है कि कई बार स्कूल प्रशासन तक भी इन्होंने शिकायत की, लेकिन मामले की ओर उन्होंने कोई भी ध्यान नहीं दिया, जिसके चलते ये हादसा हुआ है। अब देखना होगा कि इस मामले के अंदर तीन गिरफ्तारियां की गई है, आगे पुलिस किस तरह की कार्रवाई करती है और पीड़ित परिवारों को कब तक न्याय मिल पाता है। अक्षय यादव, महेंद्रगढ़।